वो जब बाहर का।
Hello students, welcome you again on my channel E-Learning with Suman. Today we are going to discuss worksheet number 20. बच्चों आज की जो हम worksheet करेंगे, worksheet नंबर है हमारी 20, डेट है seventh of December, subject English, class eighth. आज की बच्चों जो worksheet का टॉपिक रहने वाला है वो है पोएम ही हम लास्ट प्रीवियस worksheet से कर रहे हैं, the last bargain. कौन सी पोएम है? The last bargain. अब देखो हमने प्रीवियस worksheet में भी लास्ट बार्गेन पोएम को बड़े अच्छे से क्लियर किया था कि इसमें होता क्या है। जो हमारा पोइट है वो क्या करता, बार्गेन क्या होता है, सौदा करना, मोल भाव करना। मतलब पोइट को क्या चाहिए, फ्रीडम। तो पोइट जैसे एक राजा से मिलते हैं, राजा क्या देना चाहता, स्वॉर्ड देना चाहता है। जो स्वॉर्ड होती है, एक तलवार होती है, वो किसका प्रतीक होती है, वो पावर का सिंबल होती है। तो पावर देना चाहता है, लेकिन पोइट उनके साथ बार्गेनिंग नहीं करता। फिर उन्हें एक ओल्ड मैन मिलता है, ओल्ड मैन मनी देना चाहता है पोइट को, लेकिन वो मनी के साथ भी बार्गेन नहीं करता। फिर एक मेड मिलती है, वो स्माइल देना चाहती है, जो क्या बोली गई है, शॉर्ट लिव्ड हैप्पीनेस बोली गई है, लेकिन पोइट उसके साथ ही बार्गेनिंग नहीं करते। लास्ट में एक चाइल्ड मिलता है जो जिसके पास देने के लिए कुछ नहीं है, ओनली फ्रीडम है, वो फ्री खेल रहा है। तो पोइट है जो उसके साथ बार्गेन करता है, सौदा करता है, किसके साथ, फ्रीडम के साथ। तो अब इन्होंने जैसे बताया है स्वॉर्ड is a weapon, ठीक है, स्वॉर्ड किसका प्रतीक है, पावर का। तो इसी प्रकार बैग ऑफ गोल्ड किसका प्रतीक है, सिंबल है। स्माइल का सिंबल क्या है, टीयर्स के लिए क्या सिंबल यूज हुआ है, नथिंग के लिए क्या सिंबल यूज हुआ है, यहाँ पोएम में ये हमें बताना है। जैसे फर्स्ट है bag of gold, bag of gold किस, किस लिए है, वेल्थ, मनी के लिए, मतलब पैसा, तो क्या जाएगा, wealth. Smile, short lived happiness, maid है जो वो क्या देना चाहती थी, क्या देना चाहती थी, स्माइल, स्माइल के साथ बार्गेनिंग करना चाहती थी, लेकिन पोइट ने नहीं की। पोइट ने क्या बताया कि स्माइल तो थोड़ी देर के लिए, फिर वो किस में बह गई, टीयर्स में, आंसुओं में, इमोशंस में। शॉर्ट लिव्ड हैप्पीनेस, स्माइल के लिए क्या आएगा, short lived happiness. Okay, next देखो टीयर्स, टीयर्स के लिए इमोशन, टीयर्स के लिए emotions, emotion. Nothing freedom, nothing के लिए क्या आएगा, फ्रीडम। देखो मैं यहाँ पर भी लिख देती हूँ, ए वेल्थ, बी स्माइल के लिए short lived happiness, C tears के लिए इमोशंस और नथिंग फ्रीडम। तो ये हैं इनके आंसर। जैसे नथिंग के लिए क्या आएगा, फ्रीडम।
फ्रीडम। आगे देखो, what is the speaker's last bargain. Speaker ने लास्ट बार्गेन किसके साथ किया, क्या था स्पीकर का लास्ट बार्गेन। देखो यहाँ से हम इसका आंसर लिख सकते हैं, the speaker's last bargain is with a child. The speaker's last bargain with a child. The child has nothing to hire him, nothing to, to hire him. तो आप यहाँ जो सेकंड का क्वेश्चन है, आप सेकंड के क्वेश्चन में क्या लिखोगे, यही लाइन आपको लिखनी है। The speaker's last bargain is with a child, the child has nothing to hire him. Okay, ये पूरी लाइन आप इसमें लिख दोगे। The speaker's last bargain is with a child, the child has nothing to hire him, ये आपको लिखनी है। ही फॉरगेट अबाउट हिज, बच्चे से मिलकर है जो पोइट क्या भूल जाता है, अपनी स्ट्रेस और sorrow, stress S T R E double S stress and sorrow, S O double R O W S sorrows, stress and sorrow. देखो यहाँ पर हमारे जो हैं दिए भी गए हैं वर्ड बॉक्स में, यहीं से हमें फील करने हैं। सोरो है इस यहाँ पर, stress and sorrow. While playing with the child, जब वो बच्चे के साथ खेलते हैं तो स्ट्रेस और सोरो सारा भूल जाते हैं। Child offer gave him, child ने क्या किया था, नथिंग, चाइल्ड के पास तो कुछ भी नहीं था। क्या ऑफर करता है चाइल्ड उसे उन्हें देने के लिए, कुछ भी नहीं था उनके पास तो, ठीक है, वो तो फ्री था, nothing. Earlier the king wanted to hire him with power, जो किंग आया था वो पोइट को किसके साथ हायर करना चाहता था, मतलब किसके साथ सौदा करना चाहता था, पावर, पावर देना चाहता था, लेकिन पोइट ने मना कर दिया। The old man had offered money, old man क्या देना चाहता था, मनी देना चाहता था, क्या, money, M O N E Y money. Next देखो, द मेड, जो मेड, जो फेयर मेड थी, जो फेयर मेड किसके साथ क्या बार्गेन करना चाहती थी, फेयर मेड स्माइल के साथ, short lived happiness, short lived happiness. The fair maid had offered him short lived happiness. The speaker choose, अब स्पीकर क्या चूज करते हैं, स्पीकर करते हैं चूज जो freedom, the speaker choose freedom over all things, the speaker choose freedom over all other things. जो ओवरऑल अदर थिंग्स थी, मनी, पावर और हैप्पी, जैसे शॉर्ट लिव्ड हैप्पीनेस, जैसे स्माइल थी, इन सबको छोड़कर पोइट फ्रीडम चूज करते हैं। Child's offer gave him nothing. Earlier the king wanted to hire with him power. The old man had offered money. Fair maid had offered him short lived happiness. Speaker chose freedom over all other things. Freedom choose करते हैं स्पीकर। देखो नथिंग टू टाइम्स आया है, नथिंग टू टाइम्स ही हमारा यहाँ पर दिया गया था।
नेक्स्ट देखो जो हमारी एक्सरसाइज है, arrange the letter to form meaningful word from the poem. अब देखो इनको ना हमें अरेंज करना है, सेंटेंस रीअरेंज आते हैं ना, जैसे इसी प्रकार ये वर्ड रीअरेंज है। यहाँ से ये देखो यहाँ दिए भी गए हैं, तो बार्गेन फर्स्ट का क्या बनेगा, बार्गेन मैं यहाँ लिख देती हूँ फर्स्ट का बार्गेन। सेकंड, सेकंड का क्या बनेगा, M O R morning, morning है यहाँ पर है मॉर्निंग सेकंड। नेक्स्ट देखो ये क्या है, क्या बनेगा इसका, सी ए चैरियट, यस क्या बनेगा, चैरियट रथ। थर्ड आगे देखो C R double O K E D crooked, तो फोर्थ का क्या बन जाएगा बेटा, मीनिंगफुल वर्ड क्रुक्ड। आगे देखो M O N E Y money, fifth का क्या बनेगा, मनी। सिक्स देखो आगे, sixth G A R D E N garden, six का क्या बनेगा, गार्डन। आगे देखो smile, S M I L E seventh smile. आगे है T R E A T tears, treats नहीं बनेगा क्योंकि डबल टी नहीं है, तो क्या बनेगा, टीयर्स। टीयर्स देखो कहाँ पे ये रहा, एट का क्या बनेगा, टीयर्स। आगे देखो S A N S A N D sand, ये बनेगा हमारा नाइन्थ का। आगे है लास्ट टेन बच गया हमारा S H E double S shells, क्या बनेगा लास्ट का, सेल्स। तो इस प्रकार ये हमारे मीनिंगफुल वर्ड है। फर्स्ट बार्गेन, सेकंड है मॉर्निंग, थर्ड है हमारा चैरियट, फोर्थ है हमारा क्रुक्ड, फिफ्थ मनी, सिक्स्थ है हमारा garden, seventh smile, eight tears और नाइन्थ सैंड, टेंथ है जो हमारा सेल्स। इस प्रकार ये थे जो हमारे मीनिंगफुल वर्ड बने हैं। ये हमें तीन टास्क दिए गए थे। फर्स्ट यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके इनके आंसर लिख सकते हो। ये थी बच्चों आज की जो आपकी वीडियो थी, worksheet थी। worksheet को मैंने सोल्व कराने की कोशिश की है, आशा करती हूँ आपको समझ भी आई होगी। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you, have a nice day.